तो दोस्तों देखिए बारह नंबर क्वेश्चन, इसको बनाते हैं इस वीडियो में, देखिएगा ज़रूर, ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है। देखिए यदि ए बराबर एक्स प्लस वाई, बी बराबर एक्स माइनस वाई, सी बराबर टू एक्स माइनस वन है तो A square plus B square plus C square minus two A B plus two A C minus two B C का मान क्या होगा। तो दोस्तों ये जो है, ये जो आपको दिखाई दे रहा है, चलिए आपको मैं बता देता हूँ। जैसे देखिए ये ऑप्शन आपको चार दिया हुआ है, इसको अब आंख मूंद के नहीं मारिएगा, चलिए इसको चर्चा करते हैं। ये जो देख रहे हैं आप, A square plus B square plus C square minus two A B plus two A C, और क्या है दोस्तों, इसको मैं नोट कर रहा हूँ इसको, और देखिए दिया हुआ टू बी सी, इस तरह से जो दिया हुआ है, इतना बराबर एक फार्मूला होता है, इतना बराबर फार्मूला होता है क्या चीज़, तो देख लीजिए मैं फार्मूला को नोट कर देता हूँ, A minus B plus C का होल स्क्वायर, ये फार्मूला इतना बराबर ये फार्मूला होता है। तो दोस्तों देखिए इसको बनाते हैं अब, यानी देखिए ए का मान यहाँ से दिया हुआ है एक्स प्लस वाई, तो एक जगह पे लिखेंगे एक्स प्लस वाई, एक जगह पे लिखेंगे एक्स प्लस वाई। अब देखिए माइनस बी, बी का मान दिया हुआ कितना दोस्तों, देख लीजिए बी का मान आपको दिया हुआ है एक्स माइनस वाई। अब दोस्तों यहाँ देखिए प्लस सी, सी का मान कितना दिया हुआ है two x, two x minus one, इसका स्क्वायर हो जाएगा, सॉरी स्क्वायर नहीं ऐसा ही रहेगा। अब देखिए इसको क्या करते हैं, कैलकुलेशन कर देते हैं, आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों देख लीजिए इसको करेंगे तो एक्स प्लस वाई, इसको देखिए माइनस से गुना करेंगे तो minus x minus minus plus y हो जाएगा। अब देखिए ये हो गया टू एक्स, ये हो गया माइनस वन। अब देखिए इसको कीजिए कितना हो जाएगा, तो दोस्तों देखिए ये ये कट गया और इसको इसको कीजिए कितना हो जाएगा, टू वाई हो जाएगा प्लस टू एक्स हो जाएगा माइनस वन हो जाएगा, इसका होल स्क्वायर हो जाएगा। अब देखिए इसको क्या करते हैं, इसको सजा के लिख देते हैं two x plus two y minus one, ये हो गया होल स्क्वायर। इसके बाद नहीं टूटेगा दोस्तों, आंसर आपका यही हो गया। तो कुछ नहीं थे दोस्तों, मैंने क्या क्या फार्मूला को नोट किया उसी को तोड़ दिया, यानी इतना बराबर जो फार्मूला होता है A minus B plus C whole square होता है। अब ए का मान रख दिया, बी का मान रख दिया, सी का मान रख दिया और कैलकुलेशन करने के बाद आ गया two x plus two y minus one का होल स्क्वायर। तो देखिए यही था दोस्तों, इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
तो दोस्तों ये जो सत्रह नंबर क्वेश्चन है इसको यदि बनाइएगा तो इसके लिए एक फार्मूला लगाइएगा, root A B, root A B. A का मान रखिएगा यहाँ से पच्चीस और बी का मान रखिएगा सोलह, इसको निकालिएगा पाँच और चार, ये हो गया यानी पाँचों के बीस। इस तरह से इसका आंसर शॉर्टकट में आप दे सकते हैं बीस। जितना जल्दी आप कैलकुलेशन कर सकते हैं उतना जल्दी, लेकिन आपको मैं विस्तार से बताने वाला हूँ इस क्वेश्चन को, देखिए और समझिए। तो देखिए दोस्तों क्वेश्चन जो आपका कहता है एक मीनार के शीर्ष को, एक मीनार के, चलिए मीनार एक बना लेते हैं। अब दोस्तों क्या कहता है के शीर्ष को, शीर्ष को भूमि के पाद बिंदु से 25 सेंटीमीटर, तो दोस्तों भूमि के पाद बिंदु से 25 सेंटीमीटर की दूरी पर कहा, और क्या कहा देख लीजिए, और 16 मीटर, 16 मीटर के दो अलग अलग, यानी 16 मीटर इधर होगा तो यहाँ से यहाँ तक मान लेते हैं 16 मीटर, और यहाँ से यहाँ तक क्या हो गया, ये हो गया 25 मीटर। अब क्या कहता है, देखे जाने पर बनने वाला कोण क्या है, उन्नयन कोण जो है अनुपूरक है। तो इसको क्या करते हैं, इसको मान लेते हैं थीटा, ये हो जाएगा 90 माइनस थीटा, इसको मान लेते हैं थीटा, ये हो जाएगा 90 माइनस थीटा, इसको मान लेते हैं एच। तो दोस्तों एक फार्मूला लगाते हैं यहाँ से क्या चीज़, तो यानी टेन कितना लगाते हैं, बड़ा कोण लगाते हैं, यानी ये बड़ा वाला, तो टेन नाइन्टी माइनस थीटा, यहाँ देखिए ये थीटा है कौन, टेन नाइन्टी माइनस थीटा क्या हो जाएगा एच बट्टा, क्या हो जाएगा एच बट्टा पच्चीस, यानी लंब बट्टा क्या हो जाएगा आधार, तो लंब हो गया एच, आधार हो गया पच्चीस। अब यहाँ से छोटा वाला के लगाएंगे तो टेन थीटा, टेन थीटा बराबर हो जाएगा एच बट्टा सोलह हो जाएगा। तो दोस्तों अब देखिए एक चीज़, टेन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है cot theta, tan ninety minus theta क्या होता है कॉट थीटा होता है एच बट्टा पच्चीस। अब यहाँ क्या करते हैं, थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे, इस दोनों को गुना कर देते हैं, इस दोनों को गुना कर देते हैं, इस दोनों को, तो टेन थीटा गुने कॉट थीटा, तो इधर वाले को जब गुना किया तो इधर वाले को भी गुना करेंगे, तो एच बट्टा पच्चीस गुने एच बट्टा सोलह। दोस्तों इस दोनों को जब गुना कीजिएगा तो इसका फार्मूला क्या होता है, जब जानते होंगे लंब बट्टा आधार, इसका फार्मूला होता है आधार बट्टे क्या चीज लंब होता है। अब ये हो गया एच स्क्वायर बट्टे यानी सोलह गुने पच्चीस, इस तरह से। दोस्तों ये देखिए कट के हो गया एक, ये कट के हो गया एक, ये हो गया एच स्क्वायर, ये हो गया यानी सोलह गुने पच्चीस, कोना कोनी गुना कर दीजिए, इसको इससे गुना कीजिएगा, इसको इससे, ये हो गया सोलह, सॉरी सोलह पच्चीस, इसको गुना कीजिए एच स्क्वायर। दोस्तों स्क्वायर हटाइए, इधर लग जाएगा रूट, तो देखिए बात वही घूम के आया दोस्तों, एच बराबर, अब देखिए इसका वर्गमूल हो गया चार, इसका वर्गमूल हो गया पाँच, एच बराबर चार पंच बीस, आंसर हो गया आपका बीस। तो देख लीजिए इस तरह से सॉल्व कर दिया, देखिए ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा।
तो दोस्तों देख लीजिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन, ये थोड़ा बड़ा बनेगा लेकिन वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि कन्फ्यूजन आपको नहीं हो। सबसे पहले दोस्तों ये जो है आपको टेंथ का लेवल का क्वेश्चन है, इसीलिए आपको मैं डिटेल से बता रहा हूँ। यदि टेंथ का कोई स्टूडेंट हो तो उनको भेज दीजिएगा, ये पूरी तरह समझ जाएंगे, उनको एग्जाम में फ़ायदा हो जाएगा। तो देख लीजिए दोस्तों, अब देखिए सबसे पहले क्वेश्चन क्या कहता है, दो खंभे ज़मीन पर खड़े हैं, दो खंभे ज़मीन पर खड़े हैं, उनके पाद, पाद मतलब पैर होता है, और उनके शीर्ष के बीच की दूरी क्रमशः देखिए अड़तालीस मीटर और पचास मीटर दिया गया है। यदि छोटे खंभे की ऊंचाई दस हो तो बड़े खंभे की ऊंचाई क्या होगा। तो सबसे पहले ऐसा क्वेश्चन को फिगर बनाएंगे। तो सबसे पहले क्या करते हैं दोस्तों, एक खंभा खींच लेते हैं। एक खंभा इस तरह से खींचेंगे तो देख लो दोस्तों, एक खंभा जैसे ही खींचेंगे क्या कहता है, उसके पाद बिंदु, उसके पाद बिंदु कितनी दूरी है, तो पाद बिंदु की दूरी है अड़तालीस, पाद बिंदु की दूरी है अड़तालीस। देखिए कहता है, यानी सबसे पहले पाद बिंदु, उसके बाद देखिए शीर्ष क्या कहता है दोस्तों, इसकी खंभा जो दिया गया है, इसकी खंभा की ऊंचाई देखिए छोटा खंभा है, इसकी ऊंचाई दस दे दिया है, दस दे दिया है। तो इधर भी देखिए दस हो जाएगा, इधर इस तरह से दस मीटर का खंभा, इधर भी दस हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक इस तरह से थोड़ा समझते जाइए, ये हो गया दस। अब इसके शीर्ष से क्या कहता है, ये हो जाएगा आपको इसके शीर्ष से इसके शीर्ष यानी क्या है पचास मीटर की दूरी पर है। अब देखिए दोस्तों यहाँ जब अड़तालीस होती है, यहाँ भी अड़तालीस हो जाएगा, यहाँ भी अड़तालीस। तो दोस्तों यहाँ क्या करते हैं, इसको पूरी ऊंचाई क्या मान लेते हैं, एच, पूरी ऊंचाई को चलिए एच मान लेते हैं, एच मान लेते हैं। तो अब दोस्तों एक चीज़ आप ही बताइए, पूरा हो गया एच, तो इतना जो लंबाई निकालेंगे इतना, इसको निकालने के लिए पूरा में से इतना को घटा देंगे तो आ जाएगा, यानी एच में से किसको घटा देंगे, दस को, इसकी लंबाई आ जाएगा। अब देखिए, अब एक फार्मूला यहाँ आपको यूज करना होगा, क्या चीज़, ये हो गया कर्ण, ये हो गया क्या चीज़ दोस्तों, ये हो गया आधार, ये हो गया लंब। तो दोस्तों आप एक फार्मूला जानते होंगे, कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, इस तरह से। तो देखिए यहाँ हो गया कर्ण क्या हो गया पचास, पचास का स्क्वायर, और दोस्तों लंब हो गया आपका एच माइनस दस स्क्वायर, आधार हो गया आपको अड़तालीस का स्क्वायर। इसको कीजिए तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पच्चीस सौ। इसको कीजिएगा दोस्तों ए माइनस बी होल स्क्वायर, फार्मूला होता है A square plus B square, दस का स्क्वायर एक सौ हो जाएगा, माइनस टू ए, ए हो गया एच, एच ये गुना का चिन्ह है दोस्तों, बी हो गया आपको क्या चाहिए, बी हो गया दस। और दोस्तों इसको कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपको तेईस जीरो चार। अब देखिए इसको कैलकुलेशन करना है, कुछ नहीं करना है दोस्तों, इसको लिख लेते हैं। इसको देखिए दोस्तों प्लस में है, इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा तेईस जीरो चार। इधर देखिए एच स्क्वायर, ये हो गया एक सौ, ये हो गया कितना दोस्तों, ये बीस एच हो गया।
तो अब देखिए इसको घटाइएगा तो एक सौ छियानवे हो जाएगा। दोस्तों इधर देखिए ये क्या चीज़ है, ये है आपको क्या चीज़ प्लस में, इधर आएगा तो माइनस में। तो चलिए इसको डायरेक्ट घटा देते हैं, एक सौ घटाएगा तो ये हो गया छियानवे, इधर बच गया एच स्क्वायर माइनस बीस एच बच गया। अब इसको क्या करते हैं दोस्तों, इसको तोड़ लेते हैं क्या चीज़ पे, द्विघात पे, यानी द्विघात समीकरण पे। इस तरह से ये हो गया आपका क्या चीज़ दोस्तों, ये हो द्विघात समीकरण। इसको तोड़ लेते हैं, तोड़ेंगे कैसे, चलिए, यानी देखिए एच स्क्वायर, अब देखिए बीस एच, इसको क्या करते हैं दोस्तों, बराबर किस साइड है प्लस उस साइड जाएगा तो माइनस, बराबर इधर जीरो कर लिया। अब चलिए अब आपको मैं बताता हूँ, थोड़ा इसको ध्यान से देखिएगा। द्विघात समीकरण तोड़ते हैं दोस्तों, इसको एलसीएम लीजिएगा इस तरह से कि गुना करके ये पूर्णा चाहिए, जोड़ घटाव करके ये पूर्णा चाहिए। तो करके देखिएगा, देखिए इसको ऐसे लिखिएगा, यानी इस तरह से, और प्लस कितना चार एच, चौबीस चौके छियानवे, चौबीस चौके छियानवे माइनस छियानवे हो जाएगा इस तरह से। अब देखिए यहाँ से एच कॉमन लीजिएगा, देखिए दोनों में एच है, एच एच, एक एच इसमें बचे कॉमन लीजिएगा, और इसमें क्या सिर्फ ओनली चौबीस बचे। इधर देखिए प्लस चार, इधर देखिए एच, इधर क्या बच गया दोस्तों, इधर देखिए इसमें इसको लिखिएगा चौबीस गुना चार, चार निकल गया चौबीस बच गया बराबर जीरो। तो देखिए एच प्लस चार बराबर जीरो। एक बार देखिए दोस्तों इस दोनों में कॉमन क्या है, इस दोनों में देखिए कॉमन ये एक मिल रहा है और इसका बराबर नहीं मिल रहा है, यानी इसका कोई जोड़ा नहीं मिला, तो इसके साथ इसको जोड़ेंगे तो एच प्लस फोर, इसको करेंगे तो क्या हो जाएगा एच माइनस चौबीस। दोनों को एक बार जीरो कर दीजिए दोस्तों, एच बराबर इसको इधर देखिए प्लस में उधर जाएगा तो माइनस में, तो माइनस का वैल्यू नहीं काउंट किया जाता है, प्लस का वैल्यू काउंट, इधर देखिए माइनस उधर जाएगा तो प्लस में। तो एच का मान क्या होगा दोस्तों, पूरी लंबाई यानी चौबीस हो गया। यहाँ से कुछ नहीं था दोस्तों, आप इसको कैलकुलेशन, मेन मकसद जो था इसको समझाना, ये समझ गए आप, कैलकुलेशन कर लीजिएगा। तो देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा आपको, तो देख लो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा आपको चौबीस हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, चौबीस इसका आंसर पूरा खंभा का।